हेलो फ्रेंड्स, मैंने आप लोगों से बोला था कि K V S art education preparation के लिए मैंने वादा किया था आपसे कि मैं डेली एक एक चैप्टर आपको प्रिपेयर कराऊँगी। तो मैंने पिछले चैप्टर में सिंधु घाटी सभ्यता प्रिपेयर कराई और उसी की सीरीज़ में मैंने सिंधु घाटी सभ्यता के समानांतर वैदिक काल के बारे में मैं एक चैप्टर लेके आई हूँ। ये है आपका सेकंड चैप्टर जो कि मैं डिस्क्रिप्टिव और वन लाइनर क्वेश्चंस भी बना के रखा है मैंने इसको। तो आपको इसको पढ़ने में काफ़ी इजी होगा, इसे समझने में उस समय के काल में क्या होता था, किस तरह के लोग, किस तरह से आर्य समाज में लोग रहते थे, वैदिक काल में लोग कैसे रहते थे, कैसा उनका रहन सहन था, किस चीज़ की पूजा करते थे और क्या चीज़ वो लोग यूज़ करते थे व्यापार में, व्यापार कैसा था उनका, कपड़े क्या पहनते थे। इस तरह का मैंने ये वैदिक काल का पूरा एक चैप्टर बनाया हुआ है, जिसमें फोर्टी से फोर्टी क्वेश्चन तक हैं, फोर्टी थ्री क्वेश्चंस हैं, फोर्टी फाइव क्वेश्चंस तक हैं। कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो मैं आपको डिटेल बताती भी जाऊंगी। तो वैदिक काल का जो समय था वो माना जाता है कि संभवतः दूसरी शताब्दी तक माना जाता है इसको, और कहीं-कहीं माना जाता है कि वैदिक काल का विभाजन दो भागों में हुआ था, पहला ऋग्वैदिक काल और दूसरा उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल का समय जो माना जाता है वो 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व और उत्तर वैदिक काल 1000 से 600 ईस्वी पूर्व माना जाता है। <clears throat> तो वैदिक काल मुख्यतः किससे संबंधित था? वो कहा जाता है कि वैदिक काल मुख्यतः वेदों से संबंधित था। सिंधु सभ्यता के लोगों को ऋग्वेद में क्या कहा जाता था? ऋग्वेद जो हमारा एक वैदिक काल में चार वेदों की रचना हुई थी, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। तो ऋग्वेद, वैदिक काल में ऋग्वेद का ज़्यादा महत्व है। ऋग्वेद में जो सिंधु सभ्यता को लोगों को दस्यु कहा जाता था। कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि सिंधु सभ्यता के लोगों को ऋग्वेद में क्या कहा जाता है, तो दस्यु कहा जाता है। गंगा सिंध का, का, कांठों के आर्यों आर्यों किस चीज़ का प्रयोग करते थे? जो सिंध के जो वो उसमें क्या चीज़ का प्रयोग करते थे? धनुष, धनुष, बाण, घोड़े तथा रथ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्यों ने किस धातु का प्रयोग प्रारंभ कर दिया था? आर्यों ने लोहे का प्रारंभ कर दिया था, जो सिंध सभ्यता में बिल्कुल नहीं पाई गई थी। सिंधु घाटी सभ्यता में लोहा नहीं पाया गया था, लेकिन आर्यों के समय में लोहे का इस्तेमाल होना शुरू हो गया था। सैंधव सभ्यता के लोग नगर निवासी तथा व्यापारी थे, परंतु आर्य क्या थे? आर्य जो थे वो कृषक थे और ग्रामवासी थे। आर्यों के घर किससे बने बने होते थे? आर्यों के घर मिट्टी, लकड़ी, घास, फूस, पत्तियों से बनाए जाते थे। आपने देखा होगा मैंने पिछला जो चैप्टर बनाया उसमें सिंधु घाटी सभ्यता में नगर योजना थी, पूरी तरह ड्रेनिंग सिस्टम था, उसमें एक स्नाना स्नानागार था, अन्नागार था, इस तरह से महल बने हुए थे, परंतु उनके जो महल थे उसका कोई प्रभाव किसी भी आगे के जनरेशन को नहीं पड़ा। लेकिन आर्य जो थे वो मिट्टी के बर्तन, लकड़ी व घास फूस और पत्तियों से अपने घर बनाते थे। आर्यों की भाषा क्या थी? आर्यों की भाषा जो थी वो संस्कृत भाषा थी। जीवन भर आर्यों में जो जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिलाओं को क्या कहा जाता है? को वो कहा जाता है अमाजू, अमाजू कहा जाता है। आपको ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि जीवन भर, ये जीके के क्वेश्चन में भी आ सकता है और ये जीके के क्वेश्चन में आ सकता है, जैसे टेन क्वेश्चंस जो आने वाले हैं वो आ सकता है। आर्यों की मुख्य पेय पदार्थ क्या थी? मुख्य पेय पदार्थ सोमरस थी। यह वनस्पति से बनाया जाता है। सोमरस का जिक्र कृष्ण लीला में भी कहा जाता है कि कंस सोमरस पीता था। ठीक है, आर्य मुख्यतः तीन प्रकार के वस्त्रों का उपयोग करते थे, वास, अधिवास और उस उसड़ी उसड़ीश। ठीक है, आर्य किस प्रकार के वस्त्र वस्त्र उपयोग करते थे? वास, अधिवास, उष्णीष। आर्यों के मनोरंजन का मुख्य साधन क्या था? संगीत, रथ दौड़, घुड़दौड़ तथा धूत क्रीड़ा। आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? पशुपालन तथा कृषि था। आर्यों का प्रिय पशु तथा प्रिय देवता घोड़ा तथा इंद्र माना जाता है। और इनका आर्यों द्वारा खोजी गई धातु लोहा, जिसको श्याम अयस कहते थे। तांबे को क्या कहते थे ये लोग? लोहित अयस्य कहते थे। आर लोहे को श्याम अयस, जो काले रंग का होता था इसलिए उसको श्याम अयस, और तांबे को लोहित अयस कहते थे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। व्यापार के लिए दूर दूर तक जाने वाला व्यक्ति उसको क्या कहते थे? पड़ी, पड़ी कहलाता था वो। और ऋण देकर ब्याज लेने वाले व्यक्ति को क्या कहते थे? वेनकॉट। जिस जैसे यहाँ कहा जाता है कि इंटरेस्ट पे लेने वाला व्यक्ति जो होता है या सूद का बिजनेस करने वाला, उसको वेनकॉट बोलते थे उस समय, वेनकॉट। मनुष्य एवं देवता के बीच मध्यस्थता वाला देवता कौन था? अग्नि देवता। अग्नि देवता को कहा जाता था कि मनुष्य और देवता के बीच, दोनों के बीच में ये रहते थे। ऋग्वेद में उल्लिखित सभी नदियों में से सबसे महत्वपूर्ण तथा पवित्र नदी सरस्वती नदी को माना जाता था। ऋग्वेद में गंगा का उल्लेख कितनी बार हुआ है? ऋग्वेद में गंगा का उल्लेख एक बार हुआ है और यमुना का उल्लेख तीन बार किया गया है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो उल्लेखित हुई है वो सरस्वती हैं। उत्तर वैदिक काल में राजा के राज्याभिषेक के समय कौन सा यज्ञ किया जाता था? अब यहाँ से उत्तर वैदिक काल स्टार्ट हो जाता है, जो जिसका समय था एक हज़ार से छः सौ ईस्वी पूर्व तक। तो राजा का जब राज्याभिषेक होता था तब उस समय राजसूय यज्ञ किया जाता था। उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवस्थाएँ की की बजाय किसके आधार पर निर्धारित होने लगे थे? जो वैदिक काल थे उसमें वर्ण जो थे वो व्यवसाय के आधार पर होते थे, लेकिन उत्तर वैदिक काल आने पर ये चीज़ चेंज होके जन्म के आधार पर होने लगी थी। उत्तर वैदिक काल में हल को क्या कहा जाता था? उत्तर वैदिक काल में हल को सिरा कहा जाता था। उत्तर वैदिक काल में मुद्रा की इकाइयाँ क्या थीं? निष्क तथा शतमान। भारत का सबसे प्राचीन दर्शन कौन सा है? जो सांख्य दर्शन है, ये उत्तर वैदिक काल का है। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। ये क्वेश्चन बहुत बार आया है एग्जाम में कि सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है। दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि लाइक्स करने से मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा और मैं आप लोग के लिए और अच्छे अच्छे वीडियो बनाऊंगी और काफ़ी मेहनत लगती है मुझे इस वीडियो को बनाने में। सो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अगर अच्छी लगे तो कमेंट कर दीजिएगा और शेयर करिएगा अपने दोस्तों के बीच में। और प्लीज़ मेरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही अच्छी वीडियो है और बहुत ही हेल्पफुल होगी आपके लिए, ठीक है। तो गायत्री मंत्र का संबंध किससे है? ऋग्वेद से है। गायत्री मंत्र का संबंध ऋग्वेद से है। उत्तर वैदिक काल में सर्वप्रथम पक्की ईंटों का प्रयोग कहाँ पर हुआ था? कौशाम्बी नगर में हुआ था। उत्तर वैदिक काल में कौशाम्बी नगर में सर्वप्रथम पक्की ईंटों का प्रयोग हुआ था। महाकाव्यों की संख्या कितनी थी? जो उत्तर वैदिक काल के महाकाव्य थे उनकी संख्याएं दो थी, रामायण और महाभारत। महाभारत का पुराना नाम क्या था? महाभारत का पुराना नाम जय संहिता है। यह विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कहा जाता है। गोत्र नामक संस्था का जन्म कब हुआ था? गोत्र नामक संस्था का जन्म उत्तर वैदिक काल में हुआ था। शतपथ ब्राह्मण में चर्म के वस्त्र को क्या कहा जाता था? शतपथ ब्राह्मण में चर्म के, चमड़े के वस्त्र को अजीनवास कहा जाता था। अब हम दोस्तों देख लेते हैं महाकाव्यों में कला संबंधी उल्लेख। जो महाकाव्य थे उसमें कला का के कला के बारे में कैसे उल्लेख किया गया है। किन महाकाव्यों द्वारा ज्ञात होता है कि उस समय तक वास्तुकला, मूर्तिकला व चित्रकला का पर्याप्त विकास हो चुका था? रामायण तथा महाभारत सबसे जो विस्तृत ग्रंथ थे रा, रामायण और महाभारत, तो उसके द्वारा उस समय की वास्तुकला, मूर्तिकला व चित्रकला का पर्याप्त विकास हो चुका था। शिल्प को चारु, ललित और कारू उद्योग किसमें कहा गया है? पाणिदा पा, पाणिनिकृत अष्टाध्यायी में। अष्टाध्यायी में शिल्प को चारु तथा कारू उद्योग को कहा गया है। नाट्यशास्त्र के रचयिता कौन थे? नाट्यशास्त्र के रचयिता भरत मुनि थे। नाट्यशास्त्र में भी कलाओं का वर्णन किया गया है। वात्स्यायन के कामसूत्र में कितनी कलाओं को की विस्तृत सूची आलेख्य नाम आ, नामक अध्याय अध्याय में प्राप्त होती है? ये है आपका चौंसठ कलाएँ। चौंसठ कलाओं को का विस्तृत वर्णन हुआ है वात्स्यायन के कामसूत्र में, ठीक है। कल्हण कृत राजतरंगिणी में भी मंदिरों, विहारों, स्तूपों, भवनों एवं मूर्तियों के निर्माण के उल्लेख मिलते हैं। जो राजतरंगिणी है उसमें भी मंदिरों, विहारों, स्तूपों, भवनों एवं मूर्तियों के निर्माण के उल्लेख मिलते हैं। दोस्तों, राजतरंगिणी यहाँ पे जो महाकाव्य के बारे में बताने का मेन स्रोत श्रेय ये है कि इनमें भी कला के वर्णन हुए हैं। कला, चित्रकला, मूर्तिकला, स्थापत्य कला सबके वर्णन हुए हैं। तो ये हमारे फाइन आर्ट्स फील्ड से जुड़ा हुआ है। और दोस्तों, सारे जो महाकाव्य और काव्य हैं उनके रचनाकारों के नाम का मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आप नहीं देख पाए हों तो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक डाल दूँगी, आप उसको देख लेना। पतंजलि के महाभाष्य में शिव भागवतों द्वारा पूजी जाने वाली मूर्तियाँ एवं प्रतीकों का उल्लेख हुआ है। जो पतंजलि के द्वारा महाभाष्य में शिव भागवतों द्वारा पूजी जाने वाली मूर्तियों एवं प्रतीकों का उल्लेख हुआ है। और अर्थशास्त्र में भी दुर्गों तथा देवियों का उल्लेख किया गया है। अर्थशास्त्र जो व्याप जो अर्थ से संबंधित पुस्तक है उसको उसमें भी कुछ देवियों दुर्गों का प्रयोग किया गया है। वराह मिहिर की बृहद संहिता में वास्तुशिल्प एवं चित्रशिल्प संबंधी सूचनाएँ मिलती हैं। बृहद संहिता में अग्नि पुराण के लगभग एक दर्जन अध्याय मात्र मूर्तिकला पर प्रकाश डालते हैं। अग्नि पुराण के लगभग एक दर्जन अध्याय मात्र मूर्तिकला पर प्रकाश डालते हैं। स्कंद पुराण में किसके संबंध में चर्चा मिलती है? स्कंद पुराण में वास्तु और प्रतिमा निर्माण की चर्चा मिलती है। तो दोस्तों, ये था मेरा वीडियो फोर्टी थ्री क्वेश्चंस और इससे जुड़े मैंने कितने एस्पेक्ट्स बता भी दिए हैं। तो काफ़ी क्वेश्चंस आपके हो गए। वैदिक काल का तो मुझे लगता है कुछ भी नहीं बचा है। तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप मैं इसी तरह आ, ये प्रिपेयर कराती रहूँगी। सिंधु घाटी सभ्यता करा दिया, वैदिक काल करा दिया, अब मैं बौद्ध पीरियड स्टार्ट करूँगी। और एक तरफ मैंने कॉन्टेम्प्रेरी का भी स्टार्ट कर दिया है, जिसमें नई दिशाओं में निकोलस रोरिक का मैंने एक चैप्टर आज ही डाउनलोड अपलोड किया है। तो दोस्तों मेरे वीडियो से चैनल से जुड़े रहें और मैं एग्ज़ाम तक ये सारा कोर्स कवर करा दूँगी। तो thank you so much for watching my video and please like share and subscribe. अगर आपने नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Okay, bye bye.